दोस्तों मैं govind mali आप सभी का bstc के लेटेस्ट जानकारी के साथ में मेरे यूट्यूब स्टूडियो में स्वागत है। तो दोस्तों आज की डेट में bstc का एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें आपको करेक्शन का मौका दिया जा रहा है। लेकिन गाइज आज के ऑफिशियल के नोटिफिकेशन के हिसाब से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में कौन कौन सी कैटेगरी को चेंज कर सकते हैं, यानी कि आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में क्या क्या संशोधन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इसके संबंध में जो पूरी जानकारी है वो शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में तीन कैटेगरी को संशोधन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो कैटेगरी है वो आपके डेट ऑफ बर्थ की, यानी कि आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में डेट ऑफ बर्थ को सुधार सकते हैं। जो दूसरी कैटेगरी है वो आपके कास्ट कैटेगरी, यानी कि कास्ट कैटेगरी जैसे कि O B C, S C, S T जो भी कैटेगरी आप संशोधन करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। जो तीसरी कैटेगरी है वो आप अपने जेंडर, यानी कि जो जेंडर कैटेगरी है उसमें संशोधन कर सकते हैं। लेकिन गाइज क्या आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से अपने नाम में संशोधन कर सकते हैं, अपने पिताजी के नाम में संशोधन कर सकते हैं, क्या आप अपने माताजी के नाम में संशोधन कर सकते हैं? तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज के ऑफिशियल के नोटिफिकेशन के हिसाब से तीन कैटेगरी में संशोधन कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ की, कास्ट कैटेगरी की और जेंडर की, जो आप पच्चीस जुलाई से लेकर के अट्ठाईस जुलाई के मध्य में करेक्शन कर सकते हैं। यानी कि इन तीन कैटेगरियों में आप पच्चीस जुलाई से लेकर के अट्ठाईस जुलाई तक करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन गाइस जो आपका नाम और पिताजी का नाम और माताजी का नाम में जो संशोधन है वो आप अपने यानी कि जो bstc bstc का जो रिपोर्टिंग कार्य है वो पूर्ण होने के पश्चात, यानी कि रिपोर्टिंग कार्य पूर्ण होने के पश्चात आपको जो कॉलेज अलॉटमेंट होती है तो कॉलेज लेवल से आपका नाम और पिताजी का नाम और माताजी का नाम सुधार किया जा सकता है। अभी तक आप यानी कि इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से आप अपने नाम में और पिताजी के नाम में और माताजी के नाम में संशोधन नहीं कर सकते। तो दोस्तों आप तीन कैटेगरियों में संशोधन पच्चीस जुलाई से लेकर के अट्ठाईस जुलाई तक कर सकते हैं। यदि आपने काउंसलिंग प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है, यानी कि आपने तीन हज़ार रुपये की जो काउंसलिंग प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है, कॉलेज चॉइस कर ली गई है, तो उसके पश्चात भी आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में संशोधन कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में संशोधन कर सकते कर लेंगे तो उसके पश्चात जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो अनलॉक हो जाता है, यानी कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म वापस लॉक करना जरूरी है, जो आप तीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपने काउंसलिंग प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है तो उसके पश्चात यदि आप करेक्शन कर रहे हैं तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अनलॉक हो जाता है, जिससे आप तीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों यानी कि आपका नाम और पिताजी का नाम और माताजी का नाम है वो अभी संशोधन नहीं कर सकते। अभी इस इस नोटिफिकेशन के हिसाब से आप अपने date of birth, caste category और जो जेंडर कैटेगरी है उसमें संशोधन कर सकते हैं, जो पच्चीस जुलाई से लेकर के अट्ठाईस जुलाई के मध्य में कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही हर रोज लेटेस्ट जानकारी प्राप्त करनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना। जय हिंद, जय भारत।